सब्सक्राइब करें सरावन लेक्चरर चैनल को और विल आइकन दमाएं सबसे पहले वीडियो देखने वाले हैं चुम्भकिये फ्लक्स के बारे में आज हम लोग देखेंगे चुम्भकिये फ्लक्स की पईभासा उसका सूत्र क्या होता है ठीक है और उसका मात्रक जो होता है क्या होता ठीक है तो दोस्तों वीडियो को लाश्ट तक देखते रहे ना क्योंकि यह आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टन्ट है और अभी आप लोगों ने मैंने बहुत सारा इस पार्ट का वीडियो बना चुका हूं उसे जाके देख लीजिए बिध्धुद्मोटा बिध्धुजने तरह से कई साय टॉपिक्स कीलियर हो चुके हैं ओम का नियम तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दे चुम्भकिये बल रेखाओं की संख्या को उस छेत्र से संबध्ध चुम्भकिये फ्लक्स कहलाता है एक छेत्र है और उसके छेत्र से गुजरने वाली यानिकि लंबवध गुजरने वाली चुम्भकिये बल रेखाओं की संख्या को उस छेत्र से संबध्ध चुम्भकिये फ्लक्स कहलाता है अभी आप लोग चित्र के सहायता से समझ जाएंगे दोस्तों आईए मैं आप लोग को चित्र बताता हूं कि इसका कैसे बनाएं फिर हम लोग इसे अध्यान से देखेंगे देखिए एक आप लोग को मानना है माना एक तल पी क्यूं आरियस है चलिए हम बना देता हूं ये ठाल बना देता हूं और यस-स यह जो है पी क्यूं आर ये इसे शीथे मिलाना थिक ठोड़ा नाम दे देते हैं क्या नाम दे देते हैं पी क्यूं आरियस यह तल है और इसका नाम हम पी क्यूं कि आर यह ऐसे आप लोग अपने कॉपी में बना लीजिए जो हो उसमें बना लीजिए ठीक है फिर हम लोग आगे लेखते हैं माने एक तल पी क्यूं आरियस है ठीक है अब उपर आते हैं ध्यान से देखिए किसी छेत्र के लंबवत गुजरने वाली चुम्भकिये बलरेखाओं की संख्या इसमें से अभी हमें चुम्भकिये बलरेखाओं की संख्या को ले जाना है चुम्भकिये बलरेखा अगर आप ल हो वो लंबवत हो ठीक है तो आप किवल ध्यान से देखिए फिर आप लोग समझ आएगे हमें क्या ले जाना है चुम्मकिय बल रेखाऊ कि संख्याarde ठीक है तो चलिए हम लोग ले चलते हैं चलिए एक चुम भकिए बल देखा चली गई ऐसे हमें ले चलना है बट लंबवत हो यह चलिए ऐसे ले जाना है देखिए ध्यान से ऐसे ही बनाना है चलिए अब हम लोग यहां से ले जाते हैं लंबवत हो कि वो यह देखिए यह लंबवत आप लोगों को ऐसे कई रेखाएं ले जाना है जितना बड़ा आपका चित्रू ऐसे चलिए हम ड्रा कर देते हैं और आप लोग ध्यान से ऐसे ही अपने कौपी में ड्रा कर लिजे यह चलिए ऐसे बना देना है यहां देखिए ठीक है और यह आप लोग को ड्रा करना है ऐसे चुम्भकिये बल रेखाओं की संग्या को और वो एक दूसरे के लंबवत हूँ और यहां हमें एक तीर नुमा दर्साना है कि यह पता चले हाँ इधर की ओर जा रही है ठीक है चलिए हम कर देते हैं और आप लोग भी अपने साथ कौपी प्यन लेकर बैठें नोट्स करते रहें और प्रैक्टिस भी करते रहें ठीक ह ताकि दोस्तों आप लोगों को भी अच्छे से समझ में आ सके साथ में ही कर लिया किजिए तो यह हो गया जो की लंबवत है तो ऐसे आप लोगों को बना देना है अब आगे देखते हैं हम लोग रेखाओं को उस छेतर से समझ चुमख के फ्लक्स गया लाता है तो भाई चुमख के बन देखाओं जो लंबवत होती है वही जो उस छेतर से समझ चुमख के फ्लक्स गया ठीक है यही चुमख के फ्लक्स हो गया यह चितर जो है दोस्तों चुमख के फ्लक्स का है अब यहां आप लोग देखिए यहां माना एक तल P Q Rs है मन aka एक तल P Q Rs है ठीक है यहां देखिए एक तल है P Q Rs मान लिए छेतरफल यह है इसका जो पूरई का छेतरफल है वो यह है क्या दोस्तों 6 trafal एरिया जो है छेतरफल पूरे का वो ये है इस एरिया ठीक है और चुम्भकिय तीबरता जो चुम्भकिय तीबरता है वो B है चलिए हम यहां कहीं लिख देते हैं चुम्भकिय तीबरता जो इसका है वो B है चलिए इसका चुम्भकिय तीबरता जो है दोस्तों वो B है ठीक है इसका चुमख्य ती बरता क्या है B है अब दोस्तों हम जो चुमख्य फ्लक्स होता है उसे 5 से परदर्सित करते हैं तो 5 बराबर क्या हो जाएगा यहां चुमख्य फ्लक्स B है यहां आपका क्या चुमख्य ती बरता B है तथा छेतरफल यह है तो आपका दोस्त तो इतना आप लोगो समझ में आ गया पहले आप लोग परिभासा समझें फिर चित्र को भी समझें ठीक है 1.1 डाल देजिए ठीक है यह चित्र है और परिभासा अब हम एक बार समझा देते हैं फिर हम इसका मात्रग निकालना सीखते हैं चुम्भकिये फ्लक्स किसी छेतर के लंबवत गुजरने वाली चुम्भकिये बल रेखाओं की संख्या को उस छेतर से संबध चुम्भकिये फ्लक्स कहलाता है एक मैने लिया किसी छेतर एक मैने छेतर लिया पी क्यूँ आरियस यानि एक तल लिया या छेतर लिया अब उससे गुजरने वाली चुम्भकिये बल रेखाऊं की संख्या उसे छेतर से संबध चुम्भकिये फलक्स गयराता है है अब इहां आप लोग स्थित्र बनाने के लिए यहां लोग को लेना थानु सोगय नहीं हो भी जुमभादे की स्थे तो तो आप लोगों केवल ध्यान से देखना है बस चलिए हम लोग इसका मात्रक निकालते हैं मात्रक भाई कैसे निकालते हैं ठीक है तो आप लोग मात्रक समझें मात्र किसका होता है दोस्तों यमके यस पद्धति में क्या होता है बेबर ठीक है बेबर होता है एक तो मात्र दोस्तों बेबर होता है और दूसरा मात्र जो हमारा होता है वो होता है न्यूटन किया होता है newton into meter गुडरे ओर दोस्तों प्रत EMP अब दोस्तों एक बात समझे दोस्तों यह मातरक कहां से हाया noon meter प्रत EMP हम इससे कैसे निकाले तो दोस्तों कि वह आप लोग ध्यान से देखिए बस कोई दिख्कत नहीं है देखे आप लोग को तो मैंने क्या बता दा क्या भाइर क्या बताना हुड को क्या कर यूद कि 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 हटाई प्रे Temper यह और अब यह स्था यूद्ल निकालते हैं तब तो यह बी जो है बी क्या है चुम्भकियत तिव्रता चुम्भकियत तिव्रता का मात्रा क्या होता है न्यूटन न्यूटन अपान एम्पियर यह आप लोग को याद होना चाहिए एम्पियर गुरित मीठर और एरिया का जो दोस्तु छेतर होता है मातंग मीठर स्कॉर होता है ठीक है मीटर स्कार और मीटर स्कार हो गया अब क्या करना है दोस्तों कि यह देखें न्यूटन अब यहां आप लोग समझें न्यूटन ठीक है मैंने यहां न्यूटन लिख दिया न्यूटन उपर है न्यूटन 5 तो न्यूटन अब हमें क्या करना है न्यूटन गुड़े मीटर यहा देखे भाई मीटर से एक मीटर चला गया कट गया तो यहां मीटर बचा और आपान यानि की दोस्तो प्रति लगा हुआ है तो प्रति न्यूटन स्वारी एंपियर ठीक है एंपियर तो यहीं से हमें इसका मिला है क्या मातरक ठीक है तो यह दोनों आप लोग इसका मातरक याद कर लीजिए बहुत हीजी है फाई का मातरक जो होता है बेबर या न्यूटन मीटर प्रति एंपियर होता है ठीक है तो इससे आप लोग नोट्स नहीं किया हो तो नोट्स कर वीडियो को स्किप करके नोड कर सकते हैं और आप लोग उसको नहीं समझ में आया हो तो वीडियो को पीछे करके ध्यान से समझ लीजिए ठीक है ताकि आप लोग के बोड़ इक्जाम में पूछा जाए तो आप आसानी से लिख सकें आप लोग दोस्तों इस टाइप के जो नुमेरकल साते हैं जो इस टाइप के नुमेरकल आते हैं ठीक है नुमेरकल स्वाट करण में नुमेरकल आते हैं उससे आप लोग घर पे लगाईए इसी पर कई सारा नुमेरकल आपके बोड़ इक्जाम में पूछा जाता है जैसे टेटा कमानहीं देए जीरो ड्री अब इसपे कहा कि इस पे लगाई ये तो 5 ब diferर विए और कॉस्टीटा कमान 100-100 है तो जीरो होता है ठीक है 90 क्या होता है क्वाश ठीटा का तो दोस्तों इसे आप लोग अपने ठोंड के या कहीं से उसे ड्षूंड के लगाईए और अगर आप लोग कोई भी पसे तो आप लोग गुरूप मेरा जौइन कर लिजी उसमें पेज दिए मैं आपने वरको इसका स्वा लिशन देद सब्सक्राइब कर दीजिए तो धूझत के लिए धन्नवाद